आज हमने पढ़नी है बटा मारूजी हमारी पेज नंबर हमारी बुक्का है 2630 है और मारूजी पढ़नी है हमने 161 से लेके तकरीबर 180 के यह हमारी फर्मेंसी टेकनिशन के टेगरी भी पार्ट फर्स्ट के लेक्शर है बटा हाव मच डोज ओफ हाइड्रो ऑक्सो कुबाला मिन इस नसेसरी फार एवरी थ्री मन्स फार्दा रेस्ट आफ पेशेंट लाइफ 1000 माइक्रो ग्राम तो हाइड्रो कुबाला मिन जो है इन्जेक्शन है बटा मैथी कुबाल का वो हाइड्रोक्सो कुबाला मिन तकरीबर उसमें होता है और वो तकरीबर हर तीन माह के बाद उसकी 1000 माइक्रो ग्राम की जरूरत होती है तो आप को जगर मरीज है अनीमिक पेश लगवा लेना चाहिए तो यह 1000 माइक्रोग्राम की दरूरत होती है पिर आजाएगा चिलियोसिस इस कासबाई चिलियोसिस कहते हैं बटा जो आपके मुँ है ना उसके जो जो खाने वाला मुँ है उसके जो किनारे हैं ना वो अकसर उकात बच्चों के पक जाते हैं आपने शा खून की कमी हो गया है तो क्या कहला है चिलियोसिस हो जाएगा फिर आ जाएगा देली डोस ऑफोली के सड़ की डेली डोस कितनी होनी चाहिए पांच मिली ग्राम आपने एक सुरुका देखा होगा जिन औरतों को हमल होता है प्रेग्रेंसी होती है डॉक्टर उनको इन एक गोली कि उससे कमी होती है तो तो खूली कि इसड़ से कमी नहीं होती पांच्क मिली ग्राम उसकर सबासि को चाहिए Tea पांच पांच मिली ग्राम लेके जाने का कम कर थी यह रंग के लिये फिया साथ एफ शल्री ऑन वाही कित्यारी के लिएколь-चाहड़क ने कश ईफ पीजब आईयरन्ट लोहा उसकी मिगदार कम हो में बनाने के लिएक लिए फिर लिए खून की कमी हो जाती और इस खून की कम्य को क्या कछा थे ऐ है आईयरन डा केली मिना बनाख़ ओर या या अईयरन की कमी से हुण खिर के कि आ कि आएरन डेफिशंसी नेमिय धैन हैं फिट इस एस नॉह द गुन ओर इन्गंसी नियां यहाइख जानों फ़र गृतु तो यह जु बिमारियाँ है इ bet somehow don SIM के तरह जाएंगे के ना पार की था अफिर वार ना अपर ऑख्रेंगे तो नदर की त्रह मोड़ जाएंगे ऐसे लिए जैसे चममच अदर यह मुड़ी होती जानों को मालो कि जाना इसको थे निकिल एक यह को हम यह मेडिब rap के लफाज या निगलने में मुश्किल होना कि सारे भीमारियां किसके वगीं होंगी आयरन डिफिशनसी नीमिया कि वज़ए से जो आ Indian की वज़ए से axón की कम हुई है उसकी मिज़ए चून की विज़ इस सारे भीमारियां होंगी फिर आइंज आई आई डिकस्ट्रान ऐम डाली आइरन की जो टेबलेट है या डेली डोज कितनी देंगे 50 से 250 मिली ग्राम ठीक है यह डेली डोज हो सकती है फिर आजाएगा आइरन डेकस्टान शुड बी गिवन डीप आइम आइरन डेकस्टान जो है वो गहराई में आइम इंट्रा मस्कुलर्टी का लगाएंगे इसका ठी टाल देली डोज ऑफ फैरस सलफेट फैरस सलफेट की डेली डोज कितनी है 600 मिली ग्राम ब्रेक डाँट ऑफ रेड़ बलड सेल इसकार्ड जब ब्रेक डाँबूब्लायचन तूटना या मरना शुरू हो जाते हैं इसको कहेंगे हीमोलाग्ट Якनीमिया थेमोलाइसरों तो हैं प्र सिल्न समूथ हो जैंगे विर्टिंट के अंदर रिटेपर सेल की स्थीछ मिलेटिक राइड के लिए व्हारती कि नंबर जो है रेडब जल का भी मोंपलिटिक नियमिया में को दाज जो है वो ढिक्रीज आना चाहिए, यहां पर नॉर्मल लिखा होगा, यह बटा निशान नॉर्मल पर लगावा है, लेकिन आपने डिक्रीज पर लगाना है, जाहरी बात हीमोलाइसिस हो रही है, रेड़ बलड सेल मर रहे हैं, पलाइसिस में तूटना या मरना, तो रेड़ बलड सेल का और ये गौल तोर पर इसको कहते है स्वैरो साइडोसिस Uhr considerationende Collisab तो Ο उस्पिलैड और व साज्टोड सेल में। घू है मुलिडू सेलर तोड़ का कांश हो रहा हुता है उसके नियु है Сपैरोसाइड़ सेल जो तोड़ होड़ काます युदर कि यह खूंद को सप्लीन अक्टोमी के अगर ज्यादा चदीद हो जाएगा टो में का मश्वरा देना सप्लीन क्या देना सप्लीन का निकाल देना तिली का करती है पटा व्याज़ आपका स्टोर हाउस आउस है जैसे आप टैंकी में मुश्किल वकत के लिए पानी जमा करके रखते हैं अगर लाइट ना हो तो टैंकी वाला पानी इस्तमाल करते रहें तो इसी तरीके से लापाग ने यह सप्लीन जो है वो यह टैंकी बना रखी है एक कि खुदना खासता आपको चोड़ लग जाती है या आप किसी को बलड दे देते हो तो इसमें कुछ बलड जो है वो स्टोर होता है तिली में यह स्टोर हाउस है तो वहां से पूरा हो जाता है लेकिन स्प्लीन का दूसरा काम भी है स्टोर करने के साथ साथ के यह जो बिमार और बेकार सेल होते है ना उनको मारना शुरू कर देती है यह स्प्लीन तो यह जो स्फेरोसाइटोसेश ऐसी बिमारी है इसमें यह जो सेल होते हैं रेड़ ब्रेड सेल होते तो हैं लेकिन स्प्लीन इनको क्या समझती है कि ये बिमार हैं और इनको मारना शुरू कर देगी तो फिर मारना शुरू कर देगी तो फून की इंतहाई कमी हो जाएगी तो इसलिए डॉक्टर कहते हैं इस सप्लीन को निकल वाद हो तिली को ही निकल वाद हो ताकि ये खाम खास है लोगो मारती ना रहे ठीक है तो इसलिए सप्लीन अक्टॉमिक करेंगे, नसीशत देंगे। डॉक्तर अगर जादा शदीद हो जाएगी. पोलिक कैस्ट देंगे, ब्लड लगवाएंगे और अगर जादा शदीद है तो सप्लीन ही निकलवा देंगे. तो यह सारे के सारे लाज है. हाल. ठीक है. इसके hereditary spherocytosis के सिकल साल अनीमिया सिक कहते है बिमार को बिमार जो सेल हैं उनकी वज़े से खून की कमी होगी है या नीमिया हो गई है इसकी यह किस क्या है inherited genetic disorder यह मरूसी जिनियाती बिमारी है जो एक नसल से दूतरे नसल में healthy है स्कल सेल अनीमिया यह पी यह इस अपर्सट मिन का अचैय। प्लिक एसट की टेबलेट देना चुरू करते हैं जब रेट ब्लड सेल नीचे बैठते हैं डियूरिंग प्रेजन्स ओफ हैं एंटी कोग्लेंट एंटी कोग्लेंट की मुझूद्गी में फ्राम दा ब्लड स्पेसिमन खून के नमुने में इस काल्ड सेडिमेंटेशन इसको हम क्या कहेंगे सेडिमेंटेशन ये नीचे बैठना रेट ब्लड सेल का नीचे बैठना ये डॉक्टर टेस्ट करवाते हैं इसर सुना होगा इसर दिर्वाग लाओ इसका इसे एरेथ्रोसाइड यानि रेड ब्लड सेल का दुखरा नाम क्या है रेथ्रोसाइड सेडिमेंटेशन नीचे बैठना रेट कि कितनी जल्दी नीचे बैठते हैं ये टेस्ट करवाते हैं इससे मुक्तलिफ किसम की इंफेक्शन का और बिमारियों इस ओर पता लगता है रेड बैठ जल का नीचे बैठ जाना सेटल डाउन होना वह क्या कह लाता है सैडिमेंटेशन और इस टेस्ट को क्या कहेंगे रेथ्रोसाइड sedimentation rate की test ampla the rate of settling of red blood cell occurs is known as unreliberate जो है setting का बैठने का red blood cell का उसक्कों क्या कहेंगे same three sideわかर्थ नीचे बैडना ठीक होगा भच गठा तो न्स वेलियो अफ एस है यह सब शॉअन्ह देखने कर्थ चेला है ये से रेत्रो सायट सीशिचिछ sedimentation for male by western region method, western region method से कितना हैगा, 5-10 mm, male में western region method का ये जो है normal value कितनी है, 5-10 mm है, ठीक हो गया, ये आज के लिए हमारा बटा इतना ही, मिलेंगे हम अगले lecture में, Allah आफिस,